अपा गल करांगे पंजाब्दी आवाज़ाई दे साधना बारे ट्रांसपोर्ट दे बारे जिमें कि अपा जान दे हां कि पंजाब्दी पुमी जो है पद्री है ता इथे रेल्वे लाइना विच्छान दे विच ते सडका बनाओं दे विच कोई आख नहीं हों दी ठीक है त नेटवर्क दी हपा गल करिये ता पंजाब दे विच न्यशनल हाइए एयज स्टेट हाइवेस दे डिस्ट्रिक रोडस पाय जान दे हन ठीक है नैशनल हाइवेज्ट कई नेशनल हाइवेज पंजाब दे विच निकल दे हन जिननना डी टोटल लेंथब 649 किलो मीटर है स् उस्तो जादा है उस्तो बाद district roads दी अते उस्तो बाद state highways दी length आजन दी है ठीके ता national highways की हुन दे हन national highways अर्बन roads हुन दियाने जो की national capital नो वकवक states दिन आल जोड दियाने border posts नो आपस ते वीच जोड दियाने ते foreign highways नो जोखे आपस ते वीच connect कर दे हन ठीके उस्तो बाद आपा state highways दी गल करिये ता state highways की हुन दे हन रोड सुन दियाने जो की within state वकवक towns नो cities नो district headquarters नो आपस ते वीच connect कर दे हन दूसरीय states नो आपस ते वीच connect कर दे हन अते national highways नो भी है जो ए state देनल connect कर दे हन ता district road within district वकवक जगानों आपस ते वीच connect कर दे हन ठीके उस्तो बाद आपा national highways दी गल करिये जो पंजाब दे वीच निकल दे हन ता सब तो पहला longest national highway of India national highway 44 दी अपा गल करांगे जो की आपना north दे वीच श्री नगर तो शुरू होके south दे वीच के है कन्या कुमारी तक जानदा है जो की तमिल नाडू दे वीच है ठीके इस दे total length पंजाब दे वीच 274 किलो मीटर है ठीके आण देहे तुसी याद रखने की 11 states दे वीचो national highway 44 जो है पास करदा है जिनन दे वीचो पंजाब 1 है ठीके national highway 3 दिगल करिये ता है इंडो पार्क बॉर्डर दे अटारी विखे शुरू होंदा है जो की अमरित सर्दे नेडे है ठीके एंड ले तक जानदा है ठीके उस तो बाद national highway 5 एहे west to east move करदा है फिरोषपूर तो शुरू होंदा है अते शिप्कीला पास शिप्कीला पास तो अनू याद होना चाहिए कि कि अपा पड़या सी सतलुज इंडिया दे विच एंटर होंदा है ठीके साइनू इंडिया बॉर्डर ते हे पाया जनदा है एंड हिमाचल परदेश दी क नौर डिस्ट्रिक तक नेशनल हाइवे 5 जो है एंड होंदा है ठीके ओस्तो बाद नेशनल हाइवे 7 एहे पंजाब दे फाजिल का तो उत्राखंड दे माना तक मूव करदा है ते माना जे उत्राखंड विच केड़ा स्थल है हिंदू प्रतन स्थल है रिशी केश ता एहे वख वख जो हिंदू प्रतक स्थल है रिशी केश रुदर प्रयाग देव प्रयाग इना नू देरा दून अते चंडीगर दे नालेहे कनेक्ट करदा है नैशनल हाइवे 7 ठीके ओस्तो बाद नैशनल हाइवे 9 मलोट तो पिथोरागर जो की उत्राखंड दे विच है नैशन राजस्थान दे राजस्थान दे विच पिंडवाडा तक ए जो है एंड हुंदा है राइट ता उस तो बाद बस सर्विसेज ऑफ दे स्टेट दी अपगल कर देयां बस सर्विसेज जो की बहुत ही आवाजाईदा मुख साधन हन पंजाब देवी चते कन्वीनियंट भी ब पाकिस्तान दे ननकाना विखे अपना जो है मत्था टेकना चौंदे ने ओनना दे वस्ते है बस सर्विस चलाई गई सी अमरिच सर ननकाना साहिब बस सर्विस दोहजार देविच प्राइम मिनेस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने इसनो जो है इनागूरेट किता सी और दोहें पंजाब पूर्भी पंजाब अते पच्छमी पंजाब दोनना दे विच मेत्री पूरण संबंध जो है उनना उंदर सौंदी हुई इस बस दा जो नाम है ओहो पंज आब रख्या गया सी ठीक है उस्तो बाद दिल्ली लाहॉर बस सर्विस उनिसो नडिन दे विच प अधियन रेलवेस दी जो है सब तो मॉडरन अते सब तो लार्जेस्ट कोच फैक्टरी है ठीक है यह तुसी याद रखना है उस्तो बाद आयां दे अपने को लिए पट्याला लोकोमोटिव वर्क्स पट्याला लोकोमोटिव वर्क्स ता पहला ना कि इसी डीजल लोको अधियन सी जो हुं दी है उ काट हुं दी है इस करके इस तो बाद इलेक्ट्रिकल लोकोमोटिव जे थे बनाई जान लगे ते इस दा नाम बदल के पट्याला लोकोमोटिव वर्क्स रख दिता गया राइट ता 1981 दे विच इस नू सेट अप किता गया सी यू केन रिमेंबर इस तो बाद आपा गल कर दिया एयर्वेस दी ता पहले लेक्चर दे विच आपा करके आये सी कि पंजाब दा सब तो बड़ा एयरपोर्ट किते है अमरीच सर दे विच अमरीच सर नो केड़े गुरु साहिबान ने वसाया सी चौथे गुरु श्रीगुरु रामदास जी न इस दा नाम जो है इंटरनाशनल एयरपोर्ट रख्या गया सी अमरीच सर दा नाम भी पहला की सी रामदास पुर ठीक है ताहिए तुसी याद रख सकते हैं उस्तो बाद बठिंडा जो है डोमेस्टिक एयरपोर्ट है और एथे जो है इंडियन एरफोर्स द्वारा भी यू यूज किता है इंडियन एयरबेस भी है ठीक है पत्याला दिया पगल करिये तो डुमेस्टिक एयरपोर्ट है आदमपूर जलंदर भी खे चंडिगर एयरपोर्ट मोहाली भी खे ठीक है इह डुमेस्टिक भी है इंटरनाशनल एयरपोर्ट भी है इंडियन एयरफोर्स जिस दे विच 1965 थे 1971 दी वार दे विच थे इस दी बहुत मतलब की involvement सी ता इसनो तुसे याद रखना है ता पंजाब दे एतिहासिक गुर्द्वारे एत्हों दे म्यूजियम्स अते एत्हों दे वेट लैंड्स नू देखन ले दूर दुरह देओं लोग पंजाब दे विच ओंदे हन पंजाब दे अमरिच सर पत्याला हुशे आरपूर जलंदर आधी होर कई डिस्ट्रिक्स जो हन तूरिजम देली बहुत मशूर हन ता पंजाब सरकार ने जो हेरिटेज एंड टूरिजम पर्मोशन बोर्ड बनाया सी ता कि तूरिजम नूँ पर्मोट किता जा सके आते कुछ इनिशेटिव लिटे जा सकन ता कि तूरिजम नूँ एंकरेज दिता जा सके स्टेट देविच ता इस दे जो चीर्मेन हुन दे हनो चीफ मिनिस्टर हुन दे हन इस तो बाद पंजाब तूरिजम डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन दिया पगल करिये ता ओल ओवर इंडिया जिनने भी टूरिस्ट कॉंप्लेक्से हन जो कि स्टेट गवर्मेंट दे अंडर उन्दे हन वह 1979 दे विच पंजाब तूरिजम डेवलप्मेंट कॉर्पोरेशन नू दे दिते गई हन तूरिस्ट कॉंप्लेक्से की हन जिथे टूरिस्ट जो हन थोड तूरिस्ट कर सकन थोड़ी देर लियो ते रुख सकन जिस तरह दिली दे तूसी प्रगती मैदान देवी चकदे गए हो तो अथे पंजाबी रसोई है जिथे की पंजाबी एथनिक फूड टूरिस्ट नू सर्व किता जानदा है पहला था सब तो पहला बठिंदे दा इते ह जिथे की सब तो पहली जो मुस्लिम रूलर सी फीमेल मुस्लिम रूलर रजिया सुल्तान नों ये थे क्याद करके रख्या गया सी अते मन्या जानदा है कि इसनो कुशान वंच दे राजा कनिशक ने बनवाया सी उस तो बाद है किला मुबारक पतियाला ता पतियाला डाइन चուन किता गया बेकट ब्रिक्स दे नाल राइट ता उस तो बाद आ अगया केशगड फोट केशगड फोट ता श्रीगरु गोबिन सिघ्ण जी ते सिखा नुउ धीं है पन्ज कक्यां दे वीचो इक कक्का केशकर ता श्रेगुर् मुर्ज और गोभिन सिंह दे देड़िय द्वारा हे बनाया गया थाहिए अनानत्पूर साहिभ दे वीचा स्थित है पन्झ तख्ता दे विचो एक तख्त है रैइट, और पायल Gardai Pateyaladhi Tahsilag पायल दिविच स्थेत ulाड़मा अमर सिंग करें और पायल दिविचर्व सर्वे इंडिया को अज गली इस लो कार्दिता गया है और पाया धिविच बाहि महाराजा 1 पिंधर पाया धिशिर कता अम्र सिंग करें इसनों बाया फोर्ट दा नाम दे देता गया, शापूर कंडी फोर्ट, तक कंडी नाम तो तुसी की तोडे मंच की आया हुएगा, श्रीवालिक पहाड़ियां दे फुट हिल्स थे, पठान कोट दे विचे स्थेत है, ठीक है, जस्पाल सिंग ने इसनों बनवाया सी, अते इस दा नाम मुगल एंपरर शा जहान दे नाम ते शापूर कंडी फोर्ट रख्या सी, उस तो बाद आपा कर दे हां फरीद कोट फोर्ट, फरीद कोट फोर्ट नाम ही दस रहा है कि सूफी संत बाबा फरीद दे नाल रिलेटिड है, ओ इते आय संत जिस करके इस दा नाम फरीद कोट फोर्ट रख दिता गया, पहला इसनों मौकुल हार दे नाम दे नाल जाने आ जान्दा सी, एहे जो है नानक शाही ब्रिक्स दे नाल बनाया गया है, नानक शाही ब्रिक्स मतलब ए समझ सकते हो कि शरीगुरु नानक देवजी दे टाइम दियां ब्रिक्स, या फिर जो बहुत पुराणियां बिल्डिंग्स जो के डिमॉलिश रण दिया हन उन्ना दे बिल्डिंग्स नो नानक शाही ब्रिक्स दा नाम दे दिता जान्दा है. Next है अपने कुल, अनन्दपूर साहिब फोर्ट रूपनगर्दी, अनन्दपूर साहिब देविच स्थित है, अनन्दपूर साहिब देविच श्रीगूर गोबिन सिंग जी ने अपने जीवन दा बहुत समा बतीत किता सी. बहादूर गड़ फोर्ट पट्याला दे विच है, ता पट्याला दे विच तो सी देख साहिए कि किन्ने एतिहासिक स्थान एथे मौजूध है, ठीक है, रॉयल सिटी पट्याला, नवाब सैफ खान ने इसनू बनाया सी, सैफ अली खान नहीं, इसनू पहला सैफा बाद भी केहा जान दा सी, ठीक है, बाद दे विच महाराजा अमर सिंग ने, पट्याला दे महाराजा अमर सिंग ने इसनू बहादूर गड़ फोर्ट दा नाम दे दिता, उससे बाद बठींडा फोर्ट, एथे एंशेंट सिख स्क्रिप्चर्स, ते मैन्यू स्क्रिप्ट्स नो रख ठीक है, एथ उसी याद रखना है, एंड कुशान वंच टी टाइम दिया, जो मतलब ब्रिक्स सन, उन्ना दे नाल इसनू बनाया गया है, गोबिंदगर्ड फोर्ट, एहे इसनू पंगियां दा किला केहा जान दा है, क्योंकि पंगी सुनके तो अटे मन दे विच महाराज र मिसल दे नाल, ता पंगी सर्दार ने इसनू बनाया सी, बाद दे विच श्रिगुर गोबिंद सिंग्जी दे नाम ते इसना नाम गोबिंदगर्ड फोर्ट जो है, रख दिता गया, इसने इतिहासिक महत्ता है इस फोर्ट दी, कि इसनू पंजाब दा सिंपलिक रिप्रेज कि इसने इस गोबिंदगर्ड फोर्ट नो अपना जित लेया, और पूरे पंजाब दे राजस्थापित उसना मन लेया जांदा सी, फिल और फोर्ट महाराजा रंजीत सिंग फोर्ट भी इसनू कहा जांदा है, जिलालु दे आना दे विच है, और बैंक आफ सतलुज दे है, स्थित है, ठीक है, उस तो बाद आप म्यूजियम ते बारे गल कर दे हैं, सब तो पहलना शीष महल म्यूजियम, जिसनू की महाराजा नरिंदर सिंग ने बनवाया सी, एंड लाहॉर दे, जो अपने कोल है, शालीमार गार्डन दे पैटरन ते इसनू बनवाया गया सी, पट इसनू जो है, इनागुरेट किता गया सी, ठीक है, खटकड कला, जो की शहीद आजम पगज सिंग दा, जो जनम स्थान है, वो थे बनवाया गया इसनू नवा शहर दे विच, राइट एथे शरी सरदार पगज सिंग, अते उनना दे चाचा जी, सरदार अजीत सिंग, अते ह 4 revolutionaries, जिवें की सरदार करतार सिंग सराबाद, जीवन दे नाल रिलेटेड, कुछ मटीरियल अते, उनना दियां फोटोज एथे रखियांगी हैं, राइट, विरासते खाल सा म्यूजिम, वेरी इंपोर्टेंट, अननपूर साहिब विखे स्थित है, एथे 10. पाच्षाही, श्रीगुरु गोबिन सेंग जी दे लिखे हुई स्क्रिप्चर्ज रखे गई हैं, एड अकॉर्डिंग टू एशिया बुक ओफ रिकॉर्ड्स, दोजार उननी, इस म्यूजियम दे विच दुनिया दी सब्तो जादा, मितलब लोगे थे पहुंचते हैं, सब्तो जादा, फ जी एस पाठक उनना ने इसनू इनागुरेट किता सी, ठीक है, एंड हुश्यारपूर दे विच स्थित है, हुश्यारपूर दे नेडए एक आर्के लोजिकल साइट है, टोल बाहा, जी थे की एंशियंट अते मिडीवल टाइम्स दे स्कल्प्चर्ज इथे पाई जान दे स ठीक है, एंड उस तो बाद आगे अपने कुल शिरिगुरु तेग बहादूर म्यूजियम अननदपूर साहिब विच स्थित है, अननदपूर साहिब जो जगा सी हो शिरिगुरु तेग बहादूर जी ने ही वसाया सी अननदपूर साहिब, एंड उस तो बाद स्वीरी दे विच इसनों इनागुरेट किता गया, याद रख सक दियो, Government Museum and Art Gallery, चंडिगर विखे है, एथे प्राजस्थानी ये पहाडी, miniature paintings रखेयां गया है, जंगे अजादी मेमोरियल जलंदर विखे स्थेते है, एथे पंजाबियां दी, यादे हिंदुस्तानियां दी, जो मतलब जंगे अजादी दे विच, अजादी दी लडाई दे विच, जो उनना दे sacrifices सन, उनना नों कमेमोरेट करन दी लिए है, बनाया गया सी, मुगल आर्किटेक्चर दी गल करिये ता सब तो पहला आम खास बाग इसनों बाबर ने बनाया सी, या उस तो बाद मुगल एम्परर शाजहां ने इसनों री बिल्ट किता सी, सराई नूर महल, इहे जलंदर दे कोट कहलूर दे विखे स्थित है, ता मुगल बादशा, जहांगीर दी वाइफ नूर महल दे कहने ते इसनों बनाया गया सी, या ते जदो इहे बन रहा सी, ता जकरिया खान ने इसनों सुपर्वाइज किता सी, ता हे हिस्टोरिय इंपोर स्थे मार्बल्स दे नाल बनाया गया है, तुसे देख सकते हूं, प्लेसे अफ पिल्ग्री मेज दी गल करिये, ता गुर्द्वारे यां दी गल करिये, ता सबतों पहला तरन तारन साहिब शिरी गुरु अर्जन देव जी दे द्वारा बनाया गया सी, पन्जवे गुरु शिरी गुरु अर्जन देव जी एथे लिपरोसी पेशियंस नो रख दे सें, ठीक है, याद रखने है, गोईंदवाल साहिब अमरित सर्विखे, ता चौथे गुरु शिरी गुरु अमर्दास जी ने एथे 84 पॉडियां वाली बॉली दा निर्मान करवाया सी, ता यहे 84 वार हो जब्ची साहिब दा पार्ट करेगा, ते उस तो बाद सरोवर देविच इशनान करेगा, बॉली देविच इशनान करेगा, ता उस दी 84 पॉडियां जान दी है, मतलब जो योनिया अहन 84 लखता हो एथे जो है कॉडियां जान दी है, ता यहे तुसी याद रखने है गुर्द्वारा शरी चोला साहिब, गुर्दास्पूर डिस्ट्रिक्ट देरा बाबा नानक विखे स्थित है, पहले गुरू शरी गुरू नानक देव जी देनल एथे बैठके, रावी दे कंडे ते, लेफ्ट बैंक ते, शरी गुरू नानक देव जी परगुप अपने जो परमातमा नू याद करदेशन, परमातमा नाम झपदेशन, ठीक है? बाबा बकाला, बाबा बकाला गिड़े गुरु साहबां देनाल, रिलेट्एड है, नौमे गुरु, शुरी गुरु, तेक बहादर जी देनाल, क्योंकि एथे शिरी गुरु तेग बहादर जी ने लगपक 26 साल एथे रहके तापकिता सी ठीक है अठमे गुरु शिरी गुरु हर क्रिशन जी ने जोती जोत समोन तो पहला नौमे गुरु कौन होएगा इस देवस्ति उन्हाने दो शब्द बोले सन बाबा बकाला ता मक्षन शालु बाना उन्हाने एथे ही गुरु तेग बहादर जी नौमे गुरु दे रूप देवीच पाया सी ठीक है ता एहे तुसी याद रखना है सिचुएटिड इन अमरित सर गुरुद्वारा बेर साहिब कपूर्थला डिस्ट्रिक दे सुल्तानपूर लोद्धी विखे ता सुल्तानपूर लोद्धी दा नाम लेंदे ही श्री गुरु नानक देव जी दिमाग देविच आज आन दे हन सुल्तानपूर लोद्धी विखे जबो हो अपनी वड़ी प पापिस नहीं आयसन, जिस्त कटना नो ओना थी Enlightenment channel जोड़या जान्दा है, ता इथे ही जिथे उना नो Enlightenment मेली सी, उथे ही गुर्द्वारा बनाया गया है गुर्द्वारा बेर साहिब, ठीक है, गुर्द्वारा थड़ा साहिब एथे नौवे गुरु, शिरी गुरु तेग बहादर जी ने बैठके परमात्मा नो अर्दास किती सी, परमात्मा नो याद किता सी जदो हरिमंदर साहिब दे विच महंत ने उनना नो एंटर नहीं से करन दिता तो एक थड़ा एथे, मतलब स्थेत सी, तो उनना ने बैठके परमात्मा नो याद किता सी, जदे गुर्द्वारा बनाया गया है गुर्द्वारा कीरतपूर साहिब, एहे छेमे गुरु, हर गोबिन जी ने इस्टैबलिश किता सी अते बाद दे विच सत्मे गुरु, हर राय जी, अते अठमे गुरु, हर क्रिशन जी एथे जनम होया सी ठीक है अन बाद दे विच मतलब एथे एहे गुर्द्वारा जो है कई गुरु साहिबान दे नाल असोसियेटीड सी नोमि गुरु, शिरी गुरु तेग बहादर जी जी जदो शहीदी हो जान दी है तब आई जयता जी पहला उनना नो कीरतपूर साहिब विखे ही लेके आए सन बाद दे विच्छरी गुरु गोबिन सिंग जी उनना नो अननपूर साहिब विखे ले जाके उनना दे सीसदा संस्कार कर दे हन ता ओदो तो सिख अपने मतलब की लास्ट राइट्स फुल पॉन दी जो प्रथा है वो एथे ही तीरतपूर साहिब विखे ही मतलब पूरी किती जान दी है यहें एक मुस्लिम संत पीर बुड़न शादे नालवी यहें असोसियेटिड है ता गुर्द्वारा चरन कमल चमकौर दी गड़ी दे वीचे दो साहिब जादे यां दी शहीदी देखंगे है थे मचे वडे जंगला दे वीचो हू अपने प्रभू नू याद कर दे है अथे अपने मुखार बिन दे विचो मितर प्यारे नू उचार दे है नू ही अपनी सब्तो बड़ी जो है दात अपनी जिंदगी दी मन देहन राइट ता पो दे नौवी अते दसमी दिन एथे मेला लगदा है हरिमंदर साहिब जिस दे बारे दसमी में लगदा है कि कोई ज़रूरत नहीं हरिमंदर साहिब गॉल्डन टेंपल अम्रीच सर विखे ता इस द्वारे तुसी तौनवे जानके खुशी होएगी कि वर्ल्ड जिंदियां भी रिलिजियस प्लेसेज नी सब्तो जादा विजिटेड हरिमंदर साहिब गेल ठीके ता इसनू श्री दरबार साहिब दे नाम नालवी जाने आ जानदा है पंज तक्त सिखांदे पंज तक्त पंज गुर द्वारे जो की बहुत एतिहासिक महतव रख दे हन रिलिजियस महतव रख दे हन श्री अकाल तक्त अमरिच सर विखे जोसी फोटोस देख सकते हूँ दंदमा साहिब तलवंडी साबो विखे जित्थे शिरी गुरु गोबिन सिंग्ज ने थोड़ी देल मतलब रेस्ट किता सी तलवंडी साबो विखे इसनु जो है सेंटर आफ लर्निंग भी कहा जानदा है राइट तक्त शिरी केसगर साहिब अपकर कर चुके हैं ठीक है अकाल तक्त शिरी दंदमा साहिब तक्त शिरी हजूर साहिब तक्त शिरी हरिमंदर साहिब जिसनु की पटना साहिब दे नाम नालवी जाने अजन्दा है जित्थे दस्वी पात्षाही शिरी गुरु गोबिन सिंग जिदा जनम अस्थान सी पटना साहिब ठीक है इसनु हरिमंदर साहब दे नामनालवी जन्या जन्दा है हजूर साहब नांदेड विखे ठीक है तो उस्तो बाद आपा टेंपल्स दी गल कर दे हां मंदिरां दी गल करिये ता सब तो पहला रामतीरत अमरित सर विखे है एथे रिशी वालमी की रेंदे सन ठीक है एथे एक अंदर हट है एक चोंपड़ी है जिते की माता सीता ने लव अते कुष्णू जन्म दिता सी ता हे रमायन दे टाइंद एहे रामतीरत जो है मतलब कंस्ट्रक्ट किता होया है दुर्ग्याना मंदिर माता दुर्गादा मंदिर है एहे मंदर नालो जादा मतलब इस दी जो लुक्स वाई से ही जो इस दी अपिरेंस है ओ गोल्डन टेंपल दे नाल मिल दी जुल्दी है ठीक है इसनों लक्ष्मी नरायन मंदिर भी कहा जन्दा सी एंड गुरु हर साई मलक कपूर ने इसनों बनवाया सी पगवती मंदर बठिंडा दे माईसर खाना विखे स्थित है सोडल मंदर जलंदर विखे कहा जन्दा है कि बच्चेयां दी हर विश एथे पूरी हुंदी है बाबा सोडल दा इथे मेला भी लगदा है हर साल पंच मंदर जो की कपूर्थला देविच है ठीक एंड पते सिंग, सर्दार पते सिंग ने इसनों भनवाया सी याद रखना है काली देवी मंदर प्ट्याला देविच बहुत ही मशूर काली माता दा मंदर है ठीक है और एहे नेशनल मॉन्यूमेंट वी है इसनों पत्याला महाराजा पुपिंदर सिंग दे टाइम दे इसनों चंस्ट्रक्ट किता गया सी केव टेंपल पठान कोड़ते विच है लौड शिवा दिनाल ही रिलेटेड है शिव जी दिनाल रिलेटेड है ते मुक्तेश्वर टेंपल इसनों जो है मन्या दान्दा है सरहंद विखे मूरिश मौस्क कपूर्थला विखे ठीक है कपूर्थला दे राजय ने इसनों बनवाया सी चिल्ला बाबा शेक फरीद फरीद कोट इसनों टीला बाबा शेक फरीद दे नाम नाल वी जन्हां जन्हांदा है, सूफी, संट बाबा, शेख, फ्रीजी, देनाल एहे associated है, ठीक है, that's all for today, I hope कि तौन एहे अच्छी लग गया हुएगा, class enjoy केती हुएगी तुसी, so thank you so much.